Hello friends, हम सीख रहे हैं वोकैब फ्रॉम SP bakshi और आज के लेक्चर में हम आगे टेन वर्ड्स डिस्कस करने जा रहे हैं। एक एक वर्ड बड़े प्यार से फ्रेंड्स चुना गया है और आपको एक्सप्लेन कराया जा रहा है, तो बड़े ध्यान से समझ कर चलिएगा। Let's start. देखिए, जो पहला वर्ड है वो है condign, C O N D I G N, condign. और कंडाइन क्या होता है फ्रेंड्स? कंडाइन होता है समुचित, जिसको आप कहते हैं एडिकेट। एडिकेट और एडिकेट ये कॉमन वर्ड है, कंडाइन शायद ना सुना हो आपने, लेकिन एडिकेट डेफिनेटली सुना होगा। और एक और सिनोनिम आता है इसका rigorous. Condign, adequate and rigorous. और अगर इसकी नेचर की बात करें वर्ड की, तो ये है फ्रेंड्स एडजेक्टिव। और इस कंडाइन का मतलब होता है समुचित, उचित या समुचित। क्लियर फ्रेंड्स? जैसे कई बार आप कह सकते हैं condign punishment for a criminal, एक क्रिमिनल के लिए उचित या समुचित punishment. Clear friends? Use इसका हो गया समुचित, यानी कंडाइन, एडिकेट और रिगोरस, you can say उचित और समुचित, condign punishment for a criminal. Next word है फ्रेंड्स कॉन्ग्रीगेशन। और कॉन्ग्रीगेशन क्या होती है? कॉन्ग्रीगेशन होती है धर्म सभा, यानी एक ऐसी सभा, एक ऐसी गैदरिंग जिसका पर्पज रिलीजियस होता है, उसको हम कॉन्ग्रीगेशन कहते हैं। कॉन्ग्रीगेशन। और अगर इस वर्ड की नेचर की बात करें तो देखिए हमें देख के पता लग रहा है कि जो वर्ड है डेफिनेटली वो नाउन होगा, यानी धर्म सभा, religious gathering. Clear friends? Religious gathering को, और इसके लिए एक सिनोनिम और इसका मिलता है parish, P A R I S H, parish. ये भी धर्म सभा के लिए यूज होता है, इस कॉन्ग्रीगेशन के लिए यूज होता है। यानी रिलीजियस गैदरिंग जहां भी है वो क्या कहलाएगी? वो आपकी कॉन्ग्रीगेशन कहलाएगी। क्लियर फ्रेंड्स? नेक्स्ट वर्ड है chary, C H A R Y, chary.
और देखिए उच्चारण की बात करें तो चेरी होता है, और चेरी, चेरी लिख दिया मैंने। और नेचर की अगर वर्ड की बात करें तो ये है एडजेक्टिव चेरी। क्लियर। और इसको आप कह सकते हैं चौकस या सावधान, सावधान या चौकस। क्लियर। और सिनोनिम की बात करें तो कई सिनोनिम इसके मिल जाते हैं। एक मिलता है कॉसस, बड़ा प्यारा वर्ड है, आ, बड़े फैमिलियर हैं आप, cautious, C A U T I O U S, cautious. और कॉसस के साथ साथ एक वॉचफुल होता है, एक वेरी होता है, और दूसरा वर्ड है वेरी। ये शायद आपने कम सुना होगा, वेरी। क्लियर। वेरी, कॉसस और वॉचफुल, ये सब क्या है? ये चेरी के सिनोनिम हैं। और चेरी क्या है? चेरी है सावधान। कई बार हम घर के आगे एक, अ, किसी के दरवाजे पे एक बिल देखते हैं और वो क्या होता है कि कुत्तों से सावधान, और वहाँ वर्ड यूज़ करते हैं बिवेयर। क्लियर। तो बिवेयर भी इसका एक सिनोनिम है, बिवेयर ऑफ डॉग्स, अक्सर ये वर्ड वहाँ यूज़ होता है। लेकिन अगर हम इस चेरी को यूज़ करना हो हमें तो हम क्या कह सकते हैं चेरी ऑफ द डॉग्स, यानी कुत्तों से सावधान। तो आप वहाँ इस वर्ड को रिप्लेस कर दें। आपने अगर बिवेयर ऑफ डॉग्स अभी तक पढ़ा है तो अब आप उसको कहिए चेरी ऑफ द डॉग्स। इसका मतलब क्या है, एक नया वर्ड आपको याद हो जाएगा, आपकी जो डेली यूज़ की टर्मिनोलॉजी है उसमें वो वर्ड आप यूज़ करेंगे, डेफिनेटली आपको याद हो जाएगा। क्लियर फ्रेंड्स? तो चलिए नोट करते हैं, फिर आगे बढ़ते हैं। फ्रेंड्स नेक्स्ट वर्ड की बात करें तो नेक्स्ट वर्ड है coerce, C O E R C E, coerce, C O E R C, इस स्पेलिंग पे ध्यान देना, ई आर सी ई, कोर्स। और ये वर्ब की नेचर की, वर्ड की नेचर की बात करें तो ये है वर्ब, और उच्चारण की बात करें कोअर्स। क्लियर? तो कोअर्स क्या है? कोअर्स होता है मजबूर करना। क्या फ्रेंड्स? मजबूर करना। और मजबूर करने के लिए आपके जनरली कई सिनोनिम आपके पास हैं। इसमें फोर्स आता है, रिप्रेस आता है, कंपेल आता है, पुश आता है, और भी बहुत सारे सिनोनिम इस वर्ड के मिल सकते हैं आपको। फोर्स, कंपेल, दोनों कॉमन वर्ड है। एक और अनफैमिलियर वर्ड है आपके लिए रिप्रेस, ये शायद आपने ना सुना हो, रिप्रेस। क्लियर फ्रेंड्स, तो ये भी इसका सिनोनिम है। और एक है पुश। क्लियर, यानी इन सब का मीनिंग क्या है, कोर्स। और कोर्स के खा-, साथ खास बात ये होती है कि इसके साथ जो प्रपोजिशन यूज होता है वो यूज होता है इनटू, कोर्स इनटू। क्लियर, और इस कोर्सन, इसी से वर्ड बन जाता है कोर्सन, यानी मजबूर करने से आप कह सकते हैं मजबूरी। तो वर्ड मिलेगा आपको C O E R C I O N, coercion. Clear friend, C O E R C I O N, coercion. और कोर्सन क्या हो गया आपकी मजबूरी। क्लियर फ्रेंड्स, तो मजबूरी है कोर्सन। अक्सर हम मजबूरी ऐसा वर्ड है जो दिन भर में हो सकता है दो चार बार हम बोल जाते हैं, तो वहां आप कोर्सन यूज कीजिए। अब आपको यूज करना है कोर्सन। क्लियर, एक एग्जाम्पल ले लेते हैं, he was coerced into giving evidence. He was coerced into giving evidence, कि ही वॉज कोर्स्ड, उसको मजबूर कर दिया गया। किस लिए मजबूर कर दिया गया? इनटू गिविंग एविडेंस, कि प्रमाण देने के लिए उसको, एविडेंस देने के लिए उसको मजबूर कर दिया गया। बात क्लियर है फ्रेंड्स, वर्ड क्लियर हुआ। कोर्स, कोर्स से आया कोर्सन, कोर्सन के सिनोनिम हुए फोर्स, रिप्रेस, कंपेल और पुश। बात क्लियर। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट वर्ड है फ्रेंड्स हमारे पास confound, C O N F O U N D, confound. और कन्फाउंड क्या होता है फ्रेंड्स? कन्फाउंड होता है गड़बड़ कर देना। जब हम कभी घबरा जाते हैं, कंफ्यूज हो जाते हैं, तो हम क्या हैं, हम कन्फाउंड हैं। क्लियर, बड़ा इसका सटीक सिनोनिम है कंफ्यूज। और baffle, B A double F L E, baffle, बड़ा अच्छा वर्ड है बैफल। और नेचर की बात करें तो वर्ड क्या है कंपाउंड, ये है वर्ब। क्लियर, हिंदी में अगर हम बात करें तो गड़बड़ करना या कंफ्यूज होना, इसका मीनिंग निकल के आ गया। क्लियर, सिंपल सी बात हो गई, वर्ड क्लियर हो गया। कंफाउंड, कंफाउंड है, बैफल है, कंफ्यूज है, यानी गड़बड़ करना, हड़बड़ा जाना, कंफाउंड। द इन्फ्लेशन फिगर, एक एग्जाम्पल ले लेते हैं।
और इन्फ्लेशन क्या होता है फ्रेंड्स? इन्फ्लेशन होता है महंगाई। Inflation figures confound economic analyst, कि जो इन्फ्लेशन फिगर्स हैं, जो महंगाई की फिगर्स होती हैं, वो जो इकोनॉमिक एनालिस्ट है, एनालिस्ट है उसको क्या करती है, उसको वो कन्फाउंड कर देती है, उसको वो गड़बड़ा देती है। बात क्लियर? वर्ड क्लियर हुआ फ्रेंड्स? कन्फाउंड अच्छा वर्ड है डेफिनेटली। तो चलिए नोट करते हैं, फिर आगे बढ़ेंगे। फ्रेंड्स जो नेक्स्ट वर्ड है, नेक्स्ट है cache, C A C H E, cache. Pronunciation है इसका कैश, जो सी ए एस एच है वही उसका उच्चारण है, उसी तरह इसको बोलते हैं जनरली जो कैश हम कहते हैं तो कैश, लेकिन वर्ड है ये उससे डिफरेंट। और इसकी अगर पार्ट्स स्पीच की बात करें तो वर्ड नाउन है और इसका मतलब होता है गुप्त भंडार। क्या? गुप्त भंडार। और अगर सिनोनिम की बात करें तो आपके पास एक वर्ड आता है hoard, H O A R D, hoard. और स्टॉक, स्टॉक बड़ा कॉमन वर्ड है, बहुत ज़्यादा हम यूज़ करते हैं। एक वर्ड और आता है फ्रेंड्स, स्टैश। ये वर्ड आपके लिए अनफैमिलियर है, ना सुना हो शायद आपने स्टैश को। तो स्टैश भी क्या है, इसका सिनोनिम है, यानी स्टॉक हो गया, होल्ड हो गया और कैश हो गया और स्टैश हो गया, इन सब का मीनिंग क्या हो गया, गुप्त भंडार। बात क्लियर? और कई बार कहीं खुदाई होती है, कुछ होता है तो वहाँ कहते हैं भाई खजाना निकल गया, वहाँ कोई गुप्त भंडार निकल गया, वहाँ इस वर्ड को आप यूज़ करते हैं कैश को। A cache of gold coins, clear, यानी किसका, गोल्ड कॉइन्स का गुप्त भंडार। A cache of illegal arms, I double L E G A L, illegal arms. तो अब आप क्या कहेंगे कैश ऑफ इलीगल आर्म्स में कि जो इलीगल आर्म्स हैं उनका एक कैश, उनका एक गुप्त भंडार पुलिस ने पकड़ लिया। Clear friends, word clear. इसके बाद नेक्स्ट वर्ड है friends cavil, C A V I L, cavil.
और केवल बड़ा अच्छा वर्ड है डेफिनेटली, ये वर्ड भी, ये वर्ड जो है नाउन भी है और वर्ब भी है, और इसका मतलब होता है दोष निकालना, यानी फाइंड, फाइंड फॉल्ट, केवल। क्लियर? और हिंदी कहें आप दोष निकालना, फाइंड फॉल्ट केवल होता है दोष निकालना। एक और मीनिंग इसका निकलता है, वो मिल-, निकलता है फ्रेंड्स झूठा इल्जाम, झूठा इल्जाम। क्लियर? ये तो वर्ब हो गई ऊपर वाला, नीचे वाला झूठा इल्जाम ये नाउन हो गया। दोनों मीनिंग इसके निकलते हैं। और अगर इसके सिनोनिम की बात करें तो एक वर्ड आता है friends quibble, Q U I double B L E, quibble, बड़ा अच्छा वर्ड है क्विबल, इसका सिनोनिम है। एक आता है carp, C A R P, carp. और एक वर्ड और आता है quiddity, quiddity, Q U I double D I T Y, quiddity. तीनों वर्ड अच्छे हैं फ्रेंड्स, शायद आपने कम सुने हों, क्विबल, कार्प एंड क्विडिटी। तो ये किसके सिनोनिम हैं? ये केवल के हैं, यानी मीनिंग निकलता है इनका दोष निकालना या झूठा इल्जाम। अब आप, अ, यूज करने की बात हो तो कह सकते हैं please don't quibble about unimportant matters, please don't quibble about unimportant matters. तो ये वर्ड क्या निकल आया? ये केवल निकल आया और मीनिंग निकल आया इसका दोष निकालना या झूठा इल्जाम लगाना। क्लियर फ्रेंड्स? नेक्स्ट वर्ड है फ्रेंड्स करिश्मा। चलिए यहीं लिख देते हैं charisma, C H A R I S M A, C H A R I S M A, charisma. और इसके, अ, पार्ट्स ऑफ स्पीच की बात करें तो वर्ड ये नाउन है और करिश्मा का मतलब होता है फ्रेंड्स एक चमत्कार, you can say popular charm या ग्रेस, पॉपुलर चार्म और यू कैन से ग्रेस। तो पॉपुलर चार्म और ग्रेस के लिए आप इस वर्ड को यूज करते हैं करिश्मा को। बात क्लियर है फ्रेंड्स? और इसकी अगर यूज़ की बात करें इस वर्ड के तो आप कह सकते हैं कि Swami Vivekananda had charisma on his face.
क्या था स्वामी विवेकानंद पर? हमने कहा भाई चमत्कार था, बिल्कुल एक ग्रेस थी, अलग एक चमक थी। तो Swami Vivekananda had charisma on his face. बात क्लियर? तो ये क्या है वर्ड? ये करिश्मा है, ये चमत्कार है। तो चलिए फ्रेंड्स नोट करते हैं, फिर आगे बढ़ते हैं। फ्रेंड्स नेक्स्ट वर्ड है castigate, C A S T I G A T E, castigate. और इस कास्टिगेट की बात करें तो कास्टिगेट होता है फ्रेंड्स पनिश, यानी फटकारना, डांटना। और नेचर की बात करें तो डेफिनेटली वर्ड, वर्ड क्या होगा? ये वर्ब होगा। पनिश यानी फटकारना या डांटना। क्लियर फ्रेंड्स? और फटकारना, डांटना कास्टिगेट होता है। सिनोनिम की बात करें तो वर्ड आपको मिल जाएगा रेप्रीमेंड, रिब्यूक। रिब्यूक बड़ा कॉमन वर्ड है फ्रेंड्स, रेप्रीमेंड और रिब्यूक। क्लियर? इसी के साथ साथ एक वर्ड और मिलता है आपको, chest, C H A S T I S E, chastise. Chastise बड़ा अच्छा वर्ड है फ्रेंड्स, चेस्टाइज। तो चेस्टाइज, रिब्यूक या रेप्रीमेंड, ये सब क्या है? ये हैं कास्टिगेट। और आप you can say, uh, punish, यानी डांटना, फटकारना, दंड देना। क्लियर फ्रेंड्स? उन सेंस में इस वर्ड को हम यूज़ करते हैं। और, uh, सेंटेंस में यूज़ की बात करें, the thief was castigated by the police. The thief was castigated. बात क्लियर हो गई friends, word clear. Next word है friends carping, C A R P I N G, carping. और कार्पिंग की बात करें तो कार्पिंग है फाइंड फॉल्ट, यानी दोष निकालना। और ये वर्ड एडजेक्टिव है, दोष निकालना। और दोष निकालने के लिए आप यूज कर सकते हैं, जैसे आप कह लें कार्पिंग क्रिटिक्स, कार्पिंग क्रिटिक्स, और यानी आप कह सकते हैं दोष निकालने वाले आलोचक।
दोष निकालने वाले आलोचक, carping critics. I don't want to carp about the way you did it. मैं नहीं चाहता, क्या नहीं चाहता, I don't want to carp, कि मैं दोष निकालना नहीं चाहता, मैं दोष निकालना पसंद नहीं करता। About the way you did, कि जिस तरह से तुम इस काम को करते हो मैं दोष निकालना नहीं चाहता। About the way you did it, just a minute, बस यहाँ सेंटेंस हम कंप्लीट कर देते हैं। I don't want to carp about the way you did it, कि जिस तरह तुमने किया मैं उस तरह से जो दोष निकालना है मैं वो नहीं चाहता। क्लियर फ्रेंड्स? तो ये टेन वर्ड्स हमने डिस्कस किए। आई होप एंजॉय कर रहे होंगे लर्निंग को। लेक्चर से रिगार्डिंग कोई प्रॉब्लम हो, कोई क्वेरी हो तो you can drop on comment box. Now thanks for watching this video.